हेलो ट्रेडर्स, आज की डेट है टेंथ ऑफ अक्टूबर और आज का दिन कुछ खास नहीं रहा बिकॉज मॉर्निंग में निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के अंदर ये जो इतनी बड़ी कैंडल्स बनी है, इसके बाद पूरे दिन प्राइस के मूवमेंट एक साइडवे मूव में ही रहा है। नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि किसी ने भी आज के मार्केट में कोई ठीक ठाक प्रॉफिट निकाला हो। जिसने भी वेट किया होगा उसको लॉस ही हुआ होगा बिकॉज मार्केट ऊपर की दिशा में जा रही है, बट जिस स्टाइल से ऊपर की तरफ जा रही है चांस ही नहीं कि यहाँ पर आपको कोई प्रॉफिट बने। ज़्यादातर लोगों का आज के दिन सिर्फ इसने लॉस ही किया है। कल के लिए हम लोग कुछ तैयारी कर लेंगे, कुछ पांच स्टॉक्स हम बताएंगे आपको, उनके लेवल्स आपको निकाल के रख लेने हैं। डेली टाइम फ्रेम पर रेड कैंडल फॉर्म हो सकती है या ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है, ये हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद में कुछ लेवल्स हम देंगे, उन लेवल्स के पास से आप उन स्टॉक्स को देखोगे। पांच स्टॉक, उनके levels, Nifty and bank Nifty के एनालिसिस को हम लोग आज के लिए प्रिपेयर करेंगे कल ट्रेड करने के लिए। थैंक्स, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा एंड ये जितने भी स्टॉक्स, जितने भी चार्ट्स अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, ये सारे के सारे आपको TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएंगे। वहां से आप इसके लेवल्स वगैरह बहुत जूम करके जैसे भी आप चाहो डाउनलोड करके देख सकते हो। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। थैंक्स, वीडियो अगर अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, कुछ हेल्प इससे होती है तो उसको जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा एंड अगर कुछ क्वेश्चंस मन में उठते हो तो आप उससे कमेंट कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। हमारा सबसे पहला स्टॉक है एंजल वन। एंजल वन में कल के सेशन में ये भी चांस है कि आपको यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल देखने को मिल जाए। सो डेली टाइम फ्रेम पर एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है। प्राइस में अगर आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो ही हम लोग इसके अंदर सिर्फ बाइंग करेंगे, क्योंकि प्राइस ने देखिए कई बार नीचे की दिशा के जितने भी स्टॉप लॉसेस हैं उनको पुट करने के बाद में प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ ही गया है। वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस डेली टाइम फ्रेम और लोअर टाइम फ्रेम पर दोनों ही हैं कि कल के सेशन में हम लोग इसके अंदर बाइंग करते हुए चलेंगे एंड मे बी चांसेस इसके अंदर आपको कल के सेशन में ग्रीन कैंडल ही देखने को मिले। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास मैकडॉवल का। यूनाइटेड स्पिरिट में हम लोग कल के सेशन में बाई करेंगे क्योंकि मैकडॉवल में भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि डेली टाइम फ्रेम पर हमें इसमें ग्रीन कैंडल देखने को मिले। लेवल्स हमारे कौन से रहेंगे ट्रेड करने के लिए, ये वाले। लाइव मार्केट में अगर 9:15 की कैंडल के मूवमेंट कुछ ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो आप उस 9:15 की कैंडल के ब्रेकआउट पर ही ट्रेड करोगे एंड कोशिश ये रहेगी कि हम लोग जितना भी हो सके इन लेवल्स के नज़दीक में ही काम करें, बाइंग ही करेंगे, सेलिंग नहीं करनी है। इसके अलावा नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास है B H E L। B H E L में कल के सेशन में हम सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करते हुए चलेंगे, बाइंग नहीं करनी है क्योंकि यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस हैं कि डेली टाइम फ्रेम पर आपको रेड कैंडल फॉर्म होते हुए दिख जाए। लेवल हमारे ये वाले रहेंगे। इसी जगह पर आप अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लोगे। बाइंग करना है तो बाइंग साइड में हम लोग एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेते हैं, शॉर्ट करना है तो शॉर्ट साइड में हम लोग एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेंगे। कभी भी दो तरह के व्यू बना करके हम लोग किसी स्टॉक को ट्रेड नहीं करते। जैसे आज के सेशन में टेलीग्राम पर हमने आपको कुछ स्टॉक दिया था ट्रेड करने के लिए, उसमें कंफर्मेशंस मिली हमें और हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया। इस सिचुएशन में अगर हमारा स्टॉप लॉस जाता है तो वो एक जेन्युइन स्टॉप लॉस होता है। अदरवाइज एक ही स्टॉक में हम लोग एक बार बाई सेल, फिर बाई फिर सेल, फिर बाई फिर सेल, पता नहीं है कि क्या करना है, किस लेवल से करना है, हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन क्या होगा। इस तरह से जब हम लोग अपने स्टॉप लॉसेस हिट करवाते हैं तो वहाँ कोई लॉजिक नहीं बनता, कोई रीज़न नहीं बनता कि आपने एक लॉजिकल एनालिसिस के साथ में वो ट्रेड एग्जीक्यूट किया हो, आपने जस्ट वहाँ पर गैम्बलिंग की है। लेवल फिक्स्ड होना चाहिए हमारे पास, जिस जगह से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है एक्चुअली उसके पहले हमको पता हो कि पर्टिकुलर पॉइंट से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। ये नहीं है कि लाइव मार्केट में कहीं पर भी आपको स्टॉक चलता फिरता दिख जाए आपने उसको ट्रेड मार दिया। लेवल फिक्स रहेंगे अपने, हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू स्टॉक को लेकर के वो फिक्स रहेगा। इससे पहले बी एच ई एल से पहले दो स्टॉक बताए बाई होंगे, बी एच ई एल के अंदर हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करते हुए ही चलेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास इंटरग्लोब एविएशन, वो में भी हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे, बाई नहीं करेंगे। लेवल्स जो रहने वाले हैं हमारे इन ग्रीन वाली लाइंस के पास से हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे। नेकेड ऐसे ही शॉर्ट नहीं कर देना है। हम लोग यहाँ पर अपने कंफर्मेशंस लेंगे लाइव मार्केट में, जो भी हमारी एनालिसिस रहेगी, हो सकता है कैंडल्स ज़्यादा बड़ी बन जाए या प्राइस आपका थोड़ा सा गैप अप करके और इन लाइंस के पास में ये सपोर्ट लेने लग जाए कुछ इस तरह से सपोर्ट्स फॉर्म होने दीजिएगा। जैसे ये सपोर्ट नीचे की तरफ ब्रेक होंगे हम लोग यहाँ से शॉर्ट सेलिंग कर देंगे। ये हमारी वन डे बिफोर एनालिसिस है जब हम कोई स्टॉक निकाल रहे हैं। ज़रूरत ये भी पड़ती है कि एक दिन पहले हम जो स्टॉक्स निकाल के रख रहे हैं, क्योंकि स्टॉक सिलेक्शन दो तरह से होता है, एक होता है बिफोर मार्केट जैसा कि अभी हम लोग कर रहे हैं, और एक होता है लाइव मार्केट में। जब बिफोर मार्केट स्टॉक्स हम निकाल के रखते हैं और वहाँ पर लेवल्स हमारे अकॉर्डिंग परफॉर्म नहीं कर रहे होते हैं तो उन स्टॉक्स को हम फिर स्किप कर देते हैं और लाइव मार्केट में अपने स्टॉक्स निकालते हैं। कोशिश तो यही रहेगी क्योंकि लेवल्स बहुत स्ट्रांग है एंड जो स्टॉक सिलेक्शन का मेथड है वो भी स्ट्रांग है। तो जिस भी स्टॉक में हम आपको बोल रहे हैं ग्रीन कैंडल बनेगी तो उसमें बहुत ज़्यादा चांस है डेली टाइम फ्रेम पर आपको ग्रीन कैंडल ही दिखे। अगर हम ये कह रहे हैं कि उसमें रेड कैंडल फॉर्म होगी तो बहुत ज़्यादा चांस है कि उसमें आपको रेड कैंडल ही देखने को मिले। तो जिनमें रेड कैंडल जैसे इंडिगो है, आप शॉर्ट करते हुए ही चलोगे, रेड कैंडल ही फॉर्म होगी। अब यहाँ पर अगर बाइंग की अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है तो आप उसको छोड़ दो, हटाओ। बाई हो सकता है पर हम लोग नहीं करेंगे बाई। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास है एबी कैपिटल। एबी कैपिटल में भी हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे क्योंकि यहाँ पर बाइंग नहीं करनी है। हम लोग अपने इस लेवल के पास से सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे और ये कुछ स्टॉप लॉसेस के पॉइंट बने क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऑर्डर्स हमें पेंडिंग दिख रहे हैं प्राइस एक्शंस एंड वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम्स हमारी ड्राई हुई हैं तो एक बड़ा मूव अभी बचा हुआ है। अगर ये मूव हमें कल डाउन साइड की तरफ दिख रहा है तो एबी कैपिटल में आप ये मान के चलना है कि आपको बहुत अच्छा मूव कल के सेशन में मिल जाएगा। पांच स्टॉक्स बताए हैं, risk and reward money manage करते हुए ही हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। रैंडमली कहीं पर भी कोई भी स्टॉक कितनी भी क्वांटिटीज कितनी भी कैपिटल के साथ नहीं मार देना है, हंड्रेड परसेंट मार्जिन यूज़ नहीं करने हैं। पर ट्रेड रिस्क आपका फिक्स होगा, वन इस टू थ्री या one is to two point five से कम रेशियो अगर किसी स्टॉक में हमको मिलेगा तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। कम से कम कम से कम वन इस टू टू तो होना ही चाहिए, अदरवाइज़ हम लोग यहाँ पर ऑप्शन वगैरह ट्रेड नहीं कर रहे हैं कि वन इस टू वन या वन इस, मतलब एक रुपये का हमारा स्टॉप लॉस है और ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी पैसे का हम टारगेट बुक कर रहे हैं। ये हालत होती है जो ऑप्शन ट्रेड कर रहा है ट्रेडर उसके साथ में। तो हम लोग कोई वीडियो गेम नहीं खेल रहे हैं, प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ में काम करेंगे। जिन्हें करना ऑप्शंस वगैरह करने दीजिए, क्योंकि समय से पहले जैसा हम हर बार बोल रहे हैं समय से पहले ऑप्शंस स्टार्ट नहीं करने, पहले इक्विटी में प्रॉफिटेबल बनो, पहले इक्विटी में प्रॉफिटेबल बनो, पहले इक्विटी में प्रॉफिटेबल बनो। इसके बाद में फिर हम लोग निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में काम करेंगे। अभी देखिए निफ्टी और बैंक निफ्टी को देखते हुए हम लोग जो एनालिसिस करेंगे कल के सेशन में, देखिए मार्केट में वो एनालिसिस किस तरह से काम करती है। धीरे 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 करके हम लोग फिर निफ्टी और बैंक निफ्टी के एनालिसिस भी स्टार्ट करके उसके ऊपर भी कोशिश करेंगे, उसके ऊपर भी ट्राई करेंगे एग्जीक्यूशन का। लेकिन प्रियोरिटी हमेशा हमारी रहेगी स्टॉक्स। लर्निंग सबसे ज़्यादा, सबसे पहले लर्निंग, क्योंकि छः से नौ भी देखिए मार्केट स्टार्ट होने वाली है, उस पर भी हम लोग ऑप्शन ही करेंगे। जो गवर्नमेंट है वो ऑप्शन ही ट्रेड करवाना चाह रही है आपको ज़्यादा से ज़्यादा कि आप ऑप्शन करो, और उसके पास टैक्स, ब्रोकर के पास उसकी ब्रोकरेज, और सभी के पास उनका अपना अपना हिस्सा जाता रहे। और वो देगा कौन? वो दोगे आप। तो बाकी सब लोग अपना अपना काम करें और आप भी अपना दिमाग चलाओ कौन क्या चाह रहा है ना। बेवकूफ़ नहीं बन जाए इन सारी चीज़ों में कि छः से नौ होता क्या है ना कि नौ से तीन कौन ट्रेड कर रहा है, वो जो कि घर में है, वो जिसका कि अपना बिजनेस है। छः से नौ ये मार्केट क्यों खुली, जो मेरा अपना अंदाज़ा, शिव जी से अक्सर बात करते रहते हैं, छः से नौ वो लोग, उन लोगों के लिए मार्केट खुल रही है जो कि जॉब में है, या जिनके पास दिन में समय नहीं है, वो बेचारा शाम को घर आ रहा है, शाम को वो घर पर आकर के बैठा हुआ है, तो उसके लिए भी एक बार मार्केट स्टार्ट कर, करा देते हैं ना, क्योंकि ब्रोकर की जेब में अभी तो जॉब करने वाले की जेब से, जॉब करने वाले की सैलरी से ब्रोकर की जेब में भी कुछ नहीं जा रहा है, या गवर्नमेंट की जेब में अभी वहाँ से कुछ नहीं जा रहा, तो उसको भी छीनो, वहाँ से भी पैसा निकालो, उसको भी मोटिवेट करो कि yes you can do it, option कर सकते हो, करोड़पति बन सकते हो, ये हो सकते हो, वो हो सकते हो। समझ रहे हैं ना क्या एक इमेज बनाने की कोशिश हो रही है, क्या हो रहा है। तो इन सब बहकावों से थोड़ा सा दूर, सबसे पहले जिस तरह से हम लोग शुरुआत में एजुकेशन लेते हैं और इसके बाद में फिर आगे की तरफ काम करते हैं, तो यहाँ पर भी इक्विटी को एक माध्यम बनाइए, मार्केट को ट्रेड करना है ये सीखने के लिए। कभी भी ये नहीं होगा कि कम कैपिटल है तो हम क्या करें, ये इक्विटी ट्रेड करने के लिए तो बहुत ज़्यादा कैपिटल चाहिए, ज़्यादा कैपिटल चाहिए, बट पोटेंशियल इसी में है, सिखाएगी यही, तो इसका यूज़ करो मार्केट को सीखने के लिए। जब सीख जाओ तब फिर धीरे धीरे आप सीखने जब सीख जाओगे, स्टॉक्स ही करने लगोगे, तो शायद आपका ही मन ना करे कि फिर आप ऑप्शन ट्रेड करो, आप इसी पर फिक्स हो जाओगे। अब हम लोग आते हैं बैंक निफ्टी पे। देखिए निफ्टी बैंक में पिछले दो से तीन दिन के ये मूव है, कल के सेशन में हो क्या सकता है, क्योंकि प्रीवियस, क्योंकि पिछले मूव्स को रीड करने के बाद में कुछ ये अपने पास लेवल्स आए हैं। अब इन लेवल्स का यूज़ हम लोग कल की मार्केट में कैसे कर सकते हैं और कल क्या हो सकता है इसको देखेंगे। सबसे पहले तो चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि प्राइस में आपका कल एक गैप डाउन हो, हो सकता है कि प्राइस आपका गैप डाउन हो, गैप डाउन होने के बाद में प्राइस आपका नीचे की तरफ है। नीचे की तरफ कहाँ तक, इस जगह तक। ये जो आज का स्विंग लगा है ना, प्राइस आपको ये स्विंग ब्रेक करके और वापस से ऊपर की तरफ जाए और हमारा ये जो आज का स्विंग है अप साइड का, इसको ब्रेक कर दे। ब्रेक कर देने के बाद में थोड़ी देर साइडवेज एंड साइडवेज के बाद में अप साइड का मूव और प्रीवियस डे के हाई के ऊपर प्राइस आपका ट्रेड करने लग जाए। एक तो ये सिनेरियो बन सकता है। दूसरा सिनेरियो क्या हो सकता है कि प्राइस सबसे पहले आपका गैप अप ओपनिंग दिखाए, यहाँ के जितने भी ऑर्डर्स अपने पेंडिंग पड़े हुए हैं ये सारे के सारे ऑर्डर आपके फिल हों और प्राइस फिर आपका डायरेक्ट नीचे की तरफ आ जाए। यहाँ तक आने के बाद में इस जगह के जितने भी ऑर्डर्स आपके पेंडिंग पड़े हैं यहाँ से प्राइस इन ऑर्डर्स को फिल करके अप साइड की तरफ चला जाए। बट जब प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाएगा तो एकदम से अपने कल के स्विंग को ब्रेक नहीं करेगा। यहाँ पर कंसोलिडेट करने के बाद में अचानक से एक मूव आए और प्राइस आपका डे हाई ब्रेक कर दे। ये एक्सपेक्टेशंस हो सकते हैं कि इस तरह के प्राइस एक्शंस कल बन सकते हैं। हमें क्या करना है कल के लिए, देखिए प्राइस में आपको तुरंत अपनी एंट्री नहीं बनानी है। जब तक प्राइस आपको यहाँ या फिर इस जगह पर नहीं मिलेगा आप ट्रेड नहीं करोगे। प्राइस का इस जगह पर या इस जगह पर होना ज़रूरी है। अगर ये अप साइड की तरफ जा रहा है और इस जगह से आपको शॉर्ट सेलिंग के कंफर्मेशंस दे रहा है तो फिर आप क्या करोगे, शॉर्ट सेलिंग करोगे। प्राइस आपका गैप डाउन ओपनिंग देने के बाद में नीचे की तरफ आए, यहाँ से अगर डाउन साइड की तरफ जा रहा है तो ठीक है, बट इस जगह से अगर आपको ये बाइंग के कंफर्मेशंस दे रहा है तो फिर यहाँ से हम लोग बाई कर सकते हैं। दूसरा, ये जो लेवल है, अगर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी तो हम क्या करेंगे ना, double four one double nine price जब तक इस वाले लेवल को नीचे की तरफ तोड़ नहीं देगा तब तक हम लोग फिर शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। एंड इसके ऊपर जब तक मार्केट है, ये एक तरह की स्ट्रॉन्ग मार्केट है, प्राइस यहाँ से अप साइड की तरफ की मूवमेंट्स दिखा सकता है। और अगर हमें बाइंग करनी है अप साइड तो हम लोग क्या करेंगे, डबल फोर फाइव जीरो एट, चवालीस हज़ार पाँच सौ आठ रुपये का एरिया, इसके ऊपर से ही हम लोग बाइंग करेंगे, समझ गए ना। और आज का जो डे हाई है ये हमारा रेजिस्टेंस बन जाएगा कल के लिए। इसके अलावा बहुत कम चांसेस है कि मार्केट में आपको कोई तीसरा सिनेरियो दिख जाए। तो बहुत इत्मीनान के साथ में सब कुछ रीड करते हुए हमने आपको ये भी बता दिया कि कहाँ से क्या करना है और वो पॉइंट ऑफ एक्शंस आपके किस तरह के। इन एनालिसिस से हमें फ़ायदा ये मिलता है कि जब मार्केट कल ओपन होगी तो हमें ये पता रहेगा कि कहाँ से क्या करना है। हड़बड़ी में कभी भी एक या दो कैंडल के लिए हम लोग काम नहीं करेंगे। सारी चीज़ें प्री डिफाइंड हैं, हमारे लेवल भी प्री डिफाइंड है, क्या करना है और किस लेवल से करना है ये भी हमें पता है। और जब हम लोग निफ्टी को देख रहे हैं तो निफ्टी के अंदर भी देखिए सेम मूवमेंट आपको दिखाई पड़ेंगे। हमारे पास चार लेवल्स हैं। क्या हो सकता है कि प्राइस हमारे इस स्विंग को नीचे की तरफ ब्रेक करे, ब्रेकआउट करने के बाद में प्राइस आपका अप साइड की तरफ चला जाए। यहाँ पर देखिए दो ऑर्डर्स हैं, एक तो इस ग्रीन वाली कैंडल का है, दूसरा यहाँ पर ये जो स्विंग आप देख रहे हो कि प्राइस इस वाले ऑर्डर को फिल करे, थोड़ा सा सस्टेन होने के बाद में आपको लगेगा कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल रहा है, बट जैसे ये वाला ऑर्डर आपका फिल होगा प्राइस आपका कॉन्टिन्यूसली में भी चांस है कि नीचे की तरफ गिर जाए। ये जो जोन बने हैं ना, ये बहुत स्ट्रॉन्ग जोन है आज के लिए। यहाँ पर हमें करना क्या है, सिंपल सी चीज़ है, जब प्राइस आपको इस जगह पर मिलेगा तब आप ट्रेड मारोगे, अदरवाइज़ यहाँ पर मिलेगा तब ट्रेड मारोगे। प्राइस में भी चांस है कि आपका गैप डाउन ओपनिंग दिखा दे और ये वाला जो एरिया है ना यहाँ पर आपका सपोर्ट ले ले। शॉर्ट सेलिंग अगर करनी है तो आप इस एक जगह से शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो, ये वाली जो कैंडल बन रही है हमारी यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग करने के बाद में जैसे प्राइस आपका इस स्विंग को ब्रेक करेगा, क्योंकि अगर ये ब्रेक किया तो यहाँ पर आपको बड़ी सी एक पिन बार हो सकता है देखने को मिल जाए, नीचे जाए मार्केट और यहाँ से एक पिन बार देखने को मिल जाए।
तो जैसे ही प्राइस आपका इस वाले लेवल के नीचे जाएगा फटाक से एग्जिट कर देना। और यहाँ पर अगर आपको एंट्रीज के अपने कंफर्मेशंस मिल रहे हैं डाउन साइड के लिए, ये याद रखना, यहाँ से बाइंग मत करना, प्राइस जैसे नीचे की तरफ निकल रहा है ना आप यहाँ से शॉर्ट करना और इस वाले लेवल के पास में आप अपने टारगेट्स बुक करोगे। दूसरी चीज़, इस वाले जगह के नीचे अगर मार्केट आपको दिख रही है और वो सस्टेन कर रही है एंड यहाँ पर आपको आपके एंट्रीज के कंफर्मेशन मिल रहे हैं तो आप शॉर्ट कर दोगे फिर, लेकिन तुरंत नहीं कि एक कैंडल मिले और आपने शॉर्ट कर दिया। इसके अलावा जो पॉइंट ऑफ एक्शंस बन रहे हैं हमारे वो बन रहे हैं ये वाले। प्राइस जैसे ही अप साइड की तरफ के ब्रेकआउट दिखा करके वापस से अपनी प्रीवियस रेंज के अंदर री एंटर करता है ना, यहाँ से फिर आप शॉर्ट सेलिंग कर दोगे अगर री एंटर करता है तो। अदरवाइज अगर यहाँ से आपको बाइंग के सिनेरियोज दिख रहे हैं, प्राइस यहाँ से आपका अप साइड की तरफ जा रहा है और अपने रेजिस्टेंस यानी कि बाइंग साइड में एंट्रीज के कंफर्मेशन इस वाले लेवल के ऊपर दे रहा है, समझ रहे हैं ना। शॉर्ट सेलिंग कब करनी, जब हमारी रेंज के अंदर प्राइस री एंटर करेगा, और अगर री एंटर नहीं करता है अप साइड की तरफ ही है और ये ऊपर की दिशा में, मतलब अपने रेजिस्टेंस को अगर ब्रेक कर रहा है 915 के हाई को एज अ टारगेट आप फोकस करके यहाँ के लिए काम कर सकते हैं। ये पांच स्टॉक्स निफ्टी और बैंक निफ्टी के एनालिसिस, इन्हें आप देखोगे, इनके जो स्क्रीनशॉट्स होंगे वो भी हम ग्रुप में शेयर कर देंगे, आपको वहाँ से मिल जाएगा। आई होप कि ये सारी चीज़ें कल की मार्केट को समझने में आपकी हेल्प करेगी। इससे आप खुद भी रीड करोगे, स्टॉक्स को देखिए, उसके लिए कल की अपनी जो मैनेजमेंट वगैरह है उसको एक दिन पहले ही डिफाइन कर लीजिए कि कल की मार्केट में हमें करना क्या है, क्योंकि लाइव मार्केट में कोई भी एक्स्ट्रा एक्टिविटी हम लोग नहीं करेंगे, कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे। Thanks and we will meet again.